आज प्रिष्मिंद्राइर रह्मान रहीं दियर स्टूडेंट आज हैं मैसी फर्गुषन का यह सेक्षें पॉर्डल आपके सामने पड़ा है यह 200 सीरीज का मैसिज विशन 240 का सेक्शन मौडर्न ट्रांस्मिशन आपके सामने लिए तमाम चीजे वीज्व नजर आ रही है और मैं डिटेल से आपके बताता जाओंगा कि कौन सी चीज का क्या नाम है और उसका क्या फाक्शन है आप पर एक बँजो फर्मा के मेरे साथ साथ जस्तर्झ मैं आपके सुमजा को आप चाते जाएं तो आप आते हैं जो ड्राइव आती है वो कीसे आती है और जो ड्राइव ट्रांस्मिशन के अदर लेके आनेवानी शाफ्त हैं उनका नाम क्या है और विट कौन कुन सी शाफ्ट है हाँ तो मैं कह रहा था कि ट्रांस्पिशन के अंदर ड्राइव किस तरह आती है तो यह आप देखें कि यहां पे एक स्प्लाइंज वाली बारी शाफ्ट लगी हुई है और एक स्प्लाइंज वाली बड़ी शाफ्ट लगी हुई है यह जो बड़ी शाफ्ट है आपके सामने जो आपको नदर आ रही है इसको पीटियो इंपुट शाफ्ट कहते हैं । ठीक हो गया और इसके ये स्प्लाइन जो है वो पीटियो फ्रैक्शन प्लेट जो कलाच असम्बली में लगी हुई है ये स्प्लाइन उसमें जाके फिट होते हैं और वहां से ड्राइब लेते हैं अच्छा मज़ेगी बाद ये है कि ये पीटियो इंपुट शाफ जो है ये अंदर से हालो है और उसके दर्मयान से गुजरती हुई ये जो बरीक शाफ आपको नदर आ रही है और इसमें स्प्लाइन नदर आ रहे हैं कि हमारी में ड्राइब फ्रैक्शन प्लेट जो है उसके स्प्लाइन जाके ये फिट होते हैं और वहां से ड्राइब लेके ये ट्रांस्मिशन को देते हैं और ये आपको जो पिंसीबन ही नजर आ रही है न ये फिलाइवील के अंदर लगा हुआ जो हमारा बेरिंग है उस बेरिंग में जाके लुकेट होती है तक इसकी पुजिशन जो है इसका एंगल जो है और इसकी जो लेवल है वो मेंटेन रहे अब आपको समझ आ गए है न कि जो बरीक वानी शाफ्ट है ये हमारी में इंपुट ड्राइव शाफ्ट है और ये जो बड़ी वानी शाफ्ट है ये हमारी पीटियो इंपुट ड्राइव शाफ्ट है ठीक है अब आपको मैं इनकी दूसरी तरह दिकाता हूँ कि दूसरी तरह इनके साथ क्या क्या चीज़ आटेच है और ये इस हाउजिंग में किस तरह आटेच है, जैसा कि मैंने आपको फ्रेंट साइट से दिखाया है, कि वो जो हमारी PTO Input Shaft है और Main Input Shaft है वो यहां पे आ रही है यह आप तेकि यह परपल कलन का जो आपको नजर आ रहा रहा नहीं है यह बाडी इसको हम Retainer कहते हैं और इस Retainer के अंदर हमारी PTO Input Shaft यह आपको Bearing नजर आ रहा होगा और यह सील तकर सारी नजर आ रहा है अगे हमने स्नैपिंग लगाके तो इसको इसके अंदर फिक्स किया हुआ है और यह बोल्टों की मदद से ट्रांसमिशन केस के फरंट साइट के उपर वाले होल में फिट है ठीक है उसके बाद वो जो हमारी आ रही है ना पीटियो इंपुट शाफ्ट अब देखें कि मैं पीटियो इंपुट शाफ्ट को हरकत देता हूँ यह देखें मैं पीटियो इंपुट शाफ्ट को उसके सप्लाइंग से हरकत दे रहा हूँ और उसके आगे लगा हुआ गेर ये शाफ्ट के उपर fix दातों दाते बने हुए है ये शाफ्ट के उपर काट के ये गेर बनाया गया है ठीक है और ये गेर अब देखें मीचे एक गेर को चला रहा है वो जो गेर है वो हमारा पीटियो constant driven गेर है ये जब तक इसमें ड्राइब आती रहेगी ये मसलसल गेर चलता रहेगा ठीक हो गया अब मैं में शाफ्ट जो है में इंपुट शाफ्ट उसको गुमाता हूँ उसके स्प्लाइम से और आपको पता चलेगा कि उसमें ड्राइब किस तरह आती है ये आपको नदर आ रहा है ये हमारी जो में इंपुट शाफ्ट है ना उसका ये ड्राइब गेर है में इंपुट शाफ्ट का ठीक है और अब आपको ज़एदा नदर आ रहा हुगा और नीचे एक ये जो लगा हुआ है वो उसका driven गेर है और इसको ये कास्टन मेश है और जब तक ये शाफ्ट चलती रहेगी ये मुसर्फर इसके साथ चलता रहेगा और ये जो कास्टन मेश गेर है ये हमारी जो ले शाफ्ट है उसके उपर बने हुए स्प्लाइल्स की वज़ा से फिट है ठीक है तो यहां तक तो आपको बात समझ आ गई होगी न कि हमारी में ड्राइब जो है वो इस गेर के जरीए इस गेर पे आती है और हमारी जो पीटियो ड्राइब है वो इस गेर के जरीए इस गेर के उपर आती है यहां तक तो हमने इंजन से कलाच के जरीए ड्राइव लेकर ट्रास्पिशन के अंदर आ गए अब ट्रास्पिशन की डिटेल में हम जाते हैं तो देखें यह उपर एक सुराफ यह होल यह है इसमें बेरिंग लगा हुआ है इसमें यह एक शाफ लगी हुई है और सारी शाफ जो है ना उसके उपर स्प्लाइंज है यह हमारी मेंड शाफ है और मेंड शाफ के उपर सबसे पहले यह एक गेर लगा हुआ है जो उसके स्प्लाइन में असानी से अरकत करता है और इस गेर में आप देखें कि एक शिफ्टिंग फॉर्क लगा हुआ है और शिफ्टिंग फॉर्क का तरलक सेंटर वाली रेंड के साथ है ठीक है तो जब हम अपने गेर रीवर को तूसरी तीसरा गेर अंगेर अंगेस्ट करने के लिए इस्त्मा़ करेंगे तो मैं अभी आ अपको दिखाता हूँ आमरशाब आइं ज़रा तीसरे गेर को आम मूम्होमण दें तीसरे गेर को द säले न्यूटर करें इसको आप देखेड़ आमर साथ इसको वरकत दे रहें है तो जैसे ही आमर साथ अपने गैर लिवर को जो ये त्र stupid करेंगे तो ये फुर्क की मदद ते है ये देख्त तो ये आपके ट्र फुक्स है और फुर्क कWhen!! आप यहां पर... अब यहां पर ही न्यूटल है जब आमर साब इसको अर्पत देंगे तो यह पीछे जाके नीचे जो आपकी लेश शाफ्ट में जो यह गेर जिस पे मुसल्कल ड्राइव आ रही है यह आपके थर्ड गेर को ड्राइव देने वाला गेर है जो के लेश शाफ्ट के अब चीज के आपस में मिलने की वज़ा से हमारी में शाफ्ट जो है उसके उपर थर्ड गेर की ड्राइव आ गई ठीक है तो यह नहीं हमारी जो में शाफ्ट है उसमें सबसे पहला जो गेर फिट है वो हमारा थर्ड गेर की ड्राइव लेने वाला गेर फिट है और जो हमार अब आप देखें कि यहाँ आपकी जो में शाफ्ट है उसमें ये बेरिंग है बेरिंग लगा है इसलिए कि आपके शाफ्ट लेवल रहे और असानी से गूम सके इसमें ये आप देखें तो आपको पूरी शाफ्ट योपर स्प्लाइंट नजरा आँगें यहाँ पर यह एक ब पाप मूमेंट देंगे आमर साभ इसको फ़र्स गेर की मूमेंट देखीर अब आप साभ आपनी तरफ पर त्रैवल करेंगा तो यह बड़ा ऋजराव इस च्वाप पर ब्सक्राइब नहीं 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 सिक्ति के साथ लिए कि पडिक यहां पर नहीं पर टीथूं पर करकि आपके स्क्टराइब जो ड्राइब ले रही है लेशाफ्ट से वो उसके टीधा पसमें टैस हो गए है तो अब हमारी ड्राइब जो है वो हमें फर्स्ट गेर की ड्राइब जो है वो मिल गई है और हमारी मेंशाफ्ट पे फर्स्ट गेर की ड्राइब आ गई है अब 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 आप देखें कि यह जो section करके naked किया हुआ है ताकि आप जो को नजर आ सके और आप असानी से समझ सकें कि ये क्या चीज़ है इस पर दो गेर बने हुए है एक बड़ा गेर है वो ले शाफ्ट के उपर एक लगे हुए गेर से मुसलसल ड्राइब ले रहा है एक इसके उपर छोटा गेर है जो अजाद भूम रहा है जब हम reverse गेर के लिए अपने गेर शिफटिंगलं से वेल को अर्कत देते हुए फॉर को अर्कत देते हुए हम इसाफ गेर में लगाएं जा इसको है अब आप देखे जो गेर ओपर लगा हुआ है हमारी मेंशाफ्ट के वो सप्लाइमंस में ट्रैबल करता हुआ जाके reverse cluster का जो छो छोटे वाला गेर है उसके साथ अंगेज हो गया है और अब हमें इस तरह अपनी मेंशाफ्ट पे reverse drive मिल गई है तो इस तरह हमारा ये reverse gear अंकाम करता है और अब आपको समझ आ गई होगी के मेंशाफ्ट के उपर जो दूसरा gear bearing کے بعد лگा हुए है बड़े वाला को हमें दो किसम की drive σει देने drive देने की मदद करता है पहली drive तो यह है कि वह हमें first gear की drive देता है और दूसरी position में जा कि हमें वो reverse drive देता है अब उसके पीचे आजए हैं उसके पीचे main shaft के ऊपर एक बड़ा गेर लगा हुए है जिसमें दो मुक्तलिफ साइजेज के टीज हैं एक जगा पे गेर की जो ओवराल डायमीटर है वो कम है जो फरंट साइट पे है और एक जगा पे डायमीटर ज्यादा है वो rear side पे है चीक है और उसमें आप देखें कि उसी तरह ये fork लगा हुआ है और fork जो है न शिफ्टिंग डेल की मदद से शिफ्टिंग डेल के ओपर fit है और fork इसी तरह शिफ्टिंग डेल जो है ऑफ हमारे gear रिवर से operate होती है तो आप मैं आमर साब से कहूंगा कि वो गेर लीवर से अपरेट करते हुए सेकंड गेर अंगेज करें सेकंड गेर के लिए अब आप ने लेखा कि आमर साब ने सेकंड गेर के लिए गेर लीवर को उपर की तरफ अब कर दी है और फोर्क जो है रेल जो है वो बैकवर्ड ट्रैवल हुई है और हमारा जो बड़े अपना है क्या नाम है उसका गेर वो जाके नीचे शाफ पे लगा हुआ एक छोटा गेर है हमारी लेश शाफ के ओपर वो देखें आपको नदर आ रहा होगा एक छोटा गेर है वो उसके साथ अंगेज हो गया है अब वो वहाँ से ड्राइव उसको जो मिल रही है नीचे वाला गेर चुके छोटा है उपर वाला बड़ा है लिहाजा हमें यहाँ पे सैकंड गेर की ड्राइव बिल रही है बास समझ में आ गई किस तरह किस किस गेर को हम शिफ्ट कर गे किस किस गेर के साथ मिला रहे है काउन सा गेर किस शाफ्ट के उपर है तो यहां तक तो आपको क्लियर हो गया न अब अमर साब इसको फोर्थ गेर में अंगेज करें अब आमर साब ने फोर्द गेर में एंगेज कर दिया इसको तो ये जो ले शाफ्ट के उपर आखिर में दो इकटे लगे हुए गेर है उन में जो छोटी डाया वाला गेर है वो हमारी ले शाफ्ट के उपर लगे हुए तकरीबन सेम डाया के गेर के साथ जा मिला है जो के रिवर्स क्लिस्टर को भी ड्राइब देती है और इसको भी ड्राइब दे रही है तो अब हमें फूर्थ गेर की स्पीड जो है वो हमारी मेंशाफ पे हासल हो गई है और मेंशाफ्ट जो है उसके आप भ्रियर पर देखें कि यहां टांस्मिशन केश में यह बेरिंग की मदद से फिट है और इसके पीछे आपकर एक यूनट नजर आ रहा है इसको हम एप्पी साइकलिक रिडक्शन यूनट कहते हैं क्या कहते हैं Epping Cycling Reduction Unit कहते हैं? ठीक है? Epping Cycling Reduction Unit जो है इसमें यह जो हमारी मेंशाफ्ट गा रही है मेंशाफ्ट के ऊपर अच्छा जिस improved मैं आपको उस कर रहा है तक यह कैरियर यूनिट है कैरियर यूनिट से कैरियर यूनिट के अंदर हमारी ले शाफ्ट जो है रहा है मेंशाफ्ट आ रही है मेंशाफ्ट के एंड पे टीज बने हुए वो टीज जो है यह हमारा कपलर है और जो जिससे हम low high speed अंगेज़ करके लेते हैं जिस तरह मैं आपको ट्रैवल करना नदर आ रहागा तो जब ये कपलर फारवर जाता है तो ये डारेक्ट जाके हमारी जो मेंशाफ्ट है मेंशाफ्ट को मैंने इस वोगत चौते गेर में अंगेज़ किया हुआ है अब आप देखें कि हमारा कपलर जो है वो डारेक्ट कपलर के अंदर बने हुए स्प्लाइन जो है वो हमारी मेंशाफ्ट के एंड पे बने हुए टीज़ के साथ अंगेज़ है और वहां से उसको डारेक्ट ट्राइव मिल रही है ठीक है अब मैं इसको न्यूटन पॉजिशन में लाता हूँ अब इस पे ड्राइव आनी खत्म हो गई है आमर्साब आप इसको गुमाते रहें अब इस पे ड्राइव आनी खत्म हो गई है ये फ्री हो गई है लेकिन हमारे वो गेर भी अंगेज है हमारी जो डॉब्स है, वो कैरी यून्ट में भी आ रही है, हर्पिसाइकलिक यून्ट में भी आ रही है और आप टेकें ये हैं, हर्पिसाइकलिक का जो س्लीउव है, जिसके अंदर गू быстр कर रहे हैं, वो हर्फ़़ कर रहे हैं, ठीक है? अब मैं उसको लोग एर में अंगेज करता हूँ तो लोग एर में जब मैं अंगेज करूंगा तो कपलर बैकورड आएगा और कपलर के उपर बने हूए टीद जेर में लगे हुए स्प्लाइन लिंक में अंगेज हो जाएंगे इस तcile मुझे लोव स्पीड आसल हो जाएगी बास समझ में आ गई लो स्पीड में टार्क जादा होती है आर्पियम काम होते है ठीक है तो जब मैं हाई स्पीड में मिला कि इसको चारों गेर फारवर्ड लगाऊंगा तो मुझे चार गेरों की स्पीड मिल जाएगी फारवर्ड और एक कि मिलेगी जब मैं इसको अंगेज करूँगा केरियर यून्ट में तो मुझे चार मजीद फारवर्ड गेरों की स्पीड मफ्लिव रेशियों से مिलेगी और मुफ्लिव टार्क से मिलेगी और जब मैं रिवर्स में अंगेज करूँगा तो फुर मुझे दूसरे रिवर्स की एक यानि उस पहले जो रिवर्स हाई स्पीड वाला है उससे मुखलिफ स्पीड और मुखलिफ टार्क मिलेगी तो ये जो चीज़े मैंने आपको बताई हैं मुझे अमीद है कि आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी और अब इसको डिटेल से जो है मैं कोशिश करूँगा कि हर बच्चा दो दो तीन तीन बच्चों का ग्रूप आके इसको फिजिकली देखे और फिजिकली अपने हाथों से सारी चीज़े अपरेट करके इसको समझे तो कि हमने इस तरह इतना ओपन और नेकेड मॉडल बना दिया है कि हर चीज फंक्शनल भी है और आपको नज़र भी आ रही है कि कौन सी चीज किस तरह काम कर रही है थैंक यू वेरी मच्च